संभोग सही तरह से किया जाएं, तो यह दुनिया की सबसे शक्तिशाली चीज है, लेकिन अगर गलत तरीके से किया जाएं, तो यह केबल एक शब्द बन जाता है. आजकल जिस पुरुष के पास पैसा है, उसके पास त्रीप और योनी की कोई कमी नहीं है. जो औरत पीछे से संभोग करवाती है, वह औरत योनी से ज्यादा पीछे से संभोग करवाने से ज्यादा संतुष्ट महसूस करती है. जिस महिला की हंसी खूबसूरत होती है उनका प्यार भी बहुत गहरा होता है और ऐसी महिलाएं पुरुष की और जल्दी आकर्शित हो जाती है साइकोलोजी कहती है कि अधिकतर महिलाएं शरार्ती बातें करने वाले पुरुषों के प्यार में जल्दी पड़ जाती है बिना अपनी सीमाएं जान अगर एक महिला सुन्दर होने के बावजूद भी अकेली है तो इसका मतलब है कि उस महिला का मानसित स्थर बहुत मुचा है एक पुरुष जिन्दगी में कभी भी एक स्त्री की योनी के गर्मी को शांत नहीं कर सकता है चरित्रही महिलाएं किसी एक पुरुष की कभी नहीं हो सकती है उनके प्रेमी और उनके साथ ही उनके जरूरत के हिसाब से बदलते रहते हैं जो महिलाएं अपनी नाभी को ढखकन नहीं रखती है तो ऐसी महिलाएं बहुत ही कामुक और सेक्सनुमा होती है जब कोई स्त्री आपसे पूछती है कि क्या वह मोटी है तो आप उसे कुछ भी नहीं बताएं क्योंकि वह आपसे केवल नहीं शब्द सुनने के लिए ही पूछती है जब किसी औरत की योनी पर पहली बार किसी पुरुष का वीर्यगिता है यह ऐसा है जैसे किसी बंजर जमीन पर बारिश की पहली बूंद बड़ी हो जो स्त्री जितनी ज्यादा आकरशक होगी उनका शरीर उतना ही सेक्स नुमा और कामुक होता है ऐसी औरत संभोग से बहुत ज्यादा दिल्चस्प रखती है यदि आप संभोग करते समय अपनी पत्मी के स्तनों को जोर जोर से दबाते हैं तो उसके स्तन धीले होने लगेंगे और लटकने लगेंगे कुछ औरतों को संभोग के दौरान मर्दों के लिंग से ज्यादा मर्दों के जीव से आनंद मिलता है जब मर्द उनकी योनी को जीव से संतुष्ट करते हैं चरित्रहीन औरत जब किसी गैर मर्ग को देखती हैं तो उसकी आखे भी हरक्ते करने लगती है और उसके हुंठ पर मुस्कान होती है। जब लड़कियों को महामारी आती है तो पीछे से संभोग करवाने के लिए जल्दी मान जाती है। पुरुष को संभोग करने के लिए महिला की अनुमती चाहिए होती हैं, किन्तु महिलाओं के ऐसा किसी पुरुष के प्रती सूचना ही काफी है। जिस स्त्री का पीछे का हिस्सा बड़ा होता है, वह स्त्री संभोग की लालसा सबसे ज्यादा रखती है। जब भी महिला को संभोग की इच्छा होती है तो उनके स्थन संवेदंशील हो जाते हैं जिससे उसके शरीर में अन्यक्षेत्र में संवेदंशीलता बढ़ती है चरित्रहीन पत्नी की यह पहचान होती है कि जब भी आपके घर कोई अच्छे पुरुष आएंगे तो पत्नी उसपर बार-बार नजर डालेगी जिस औरत को गैर मर्दों के साथ संबंध बनाने की लट लग जाती है तो उसको रोग पाना नामुम्किन होता है पत्नी के रिष्टे को मजबूत बनाने के लिए प्यार और विश्वास जरूरी होता है पर इससे भी ज्यादा जरूरी है पत्नी को सेक्स पावर यदि आप अपनी पत्नी को अपने वश में करना चाहते हैं तो उसे संब्धोग की संतुष्टी के साथ साथ सच्चा प्यार भी करो और उसकी भावनाओं को भी संजो जो महिला कुद्दे की तरह संब्धोग करवाती है वह महिला बहुत ही ज्यादा कामुक भी होती है जब कोई पवित्रस्त्री किसी गैर मर्ग के साथ चुम्बन या संब्धोग करती है तो इसका मतलब वह अपने पत्ती के साथ खुश नहीं है जब कोई स्त्री संब्धोग करती है तो वह अपने साथी से बंधा हुआ महसूस करती है एक स्त्री के योनी में इतनी गर्मी होती है कि वह पुरुष के लिंग को जला सकती है संभोग करते समय स्त्री के योनी अपने मूल आकार से आठ गुना ज्यादा फैल सकती है अच्छा भोजन अच्छे संभोग की तरह है जितना अधिक मिलता है आप और उतना अधिक चाहते हो एक पुरुष्टा लंबा लिंग स्त्री के योनी की गहराई में जाने से स्त्री को बहुत ज्यादा दर्ग देता है जिस औरत की योनी काफी धीली होती है तो संभोग करते समय उसकी योनी से पचपच की आवास आने लगती है कुछ मर्दों का लिंग पर आएं औरत के उसन देख कर ही सक्थ हो जाता है और लीख होने लगता है साइकोलोजी के अंसार एक औरत चाहती है कि संभोग के दौरान उसका साथी उससे अलग-अलग अंदाज में खुश करें ऐसा करने से उसे बहुत ही आनंदाता है किसी ने सही कहा है शादी एक जुआ का खेल होता है जीवन साथी अगर अच्छा हो तो इनसान मिखर जाता है और बुरा हो तो बिखर जाता है औरत दाढ़ी रखने वाले मर्दों की ओर देखते ही आकर्शत हो जाती है क्योंकि उन्हें लगता है ऐसे मर्ग अन्य मर्ग से ज्यादा जिम्मेदार होते हैं जो औरत ज्यादा संभोग करती है उस औरत का पीछे का हिस्सा धीरे धीरे बढ़ने लगता है संभोग करते बक्त अगर औरत की योनी से आवाज आने लगे तो इससे महिला की त्रिप्ति शांत हो जाती है उन औरतों की निजी अंगों में कसाद उत्पन होने लगता है जिस औरत में काफी समय से संभोग नहीं की है पहले से संभोग की हुई महिला का पिछला हिस्सा बहुत बढ़ा होता है और उनकी योनी काफी धीली होती है और स्थन लटके रहते हैं. जब कोई मर्ग उस समय किसी महिला के साथ संभोग करता है जिस समय बह गुस्से में हो तो उस महिला का गुस्सा बहुत ही जल्दी शान्थ हो जाता है और बह संभोग का भरपूर आनंद लेती हैं मनोविध्यान के अनुसार पीरिडस में संभोग नहीं करना चाहिए क्योंकि पीरिडस में संभोग करने से संक्रमन का खत्रा बढ़ जाता है भरोसे में इतने भी अंध्यमत बनो की पास वाले का असली रंगी आपको दिखाई ना दे साइकोलोजी के अनुसार जो औरत बूढ़े पुरुष का केला चूसती हैं इसका मतलब है कि उसे जवान पार्टनर नहीं मिला होगा या फिर वो औरत बुरी हो सकती है किसी स्त्री के खुले स्तनों को देखनी से वहस्त्री उस पुरुष की और जल्दी आकर्शित हो जाती है प्यार के बिना संभोग और संभोग के बिना प्यार खोखला होता है संभोग के दौरान पुरुष के लिंग का अगला भाग लाल होना स्ट्री के योनि सक्त होने के कारण होता है महिलाई यौन सम्बंध बनाने के लिए आलोचना और शर्मंदगी से दर्ती रहती है इसलिए पहले खुल कर नहीं कहती है संभोग करते समय स्त्री लिंग को योनी में डालने से पहले योनी को सहलाती है स्त्री के साथ कामवासना कहीं बहतर है लेकिन तब स्त्री के साथ कोई नहीं रह सकता है साइकोलोजी के अनुसार जिस महिला की योनी जितनी ज्यादा चौड़ी होती है वह संभोग की उतनी ज्यादा शौकीन होती है और वह संभोग के गौरान जल्दी संतुष्ट भी नहीं होती है सुभा होने तक पूलों को भी पता नहीं होता कि मंदिर जाना है या कबर पर इसी लिए जिन्दगी जैसी भी है इसे हस खेल कर जिया करो जिस स्त्री के स्तन छोटे होते हैं उसमें उत्तेजना बहुत कम होती है मोटी स्त्री की अपेक्षा जो स्त्री संभोग करते समय पेशाब कर देती है तो उनकी योनिक शीन होती है संभोग वास्तव में इंसान के लिए सबसे करीबी सपर्ष में से एक होता है ऐसा माना जाता है कि महिला की योनी की गहराई अलग-अलग होने से संभोग के समय आनंद भी अलग हो सकता है हर एक स्त्री की हमेशा यह इच्छा होती है कि संभोग करते समय पुरुष उनको और उनकी योनी को पूरी तरह से संतुष्ट करे अगर आप दिन के समय में तनाव महसूस कर रही हैं, तो दिन में संभोग करने से आपका तनाव काफी हग तक कम हो जाता है स्ट्री के निजी अंग में गसाब उपण होने लगता है, जो संभोग नहीं करती है जब एक महिला को संधोग की इच्छा होती है तो उसके स्तन संवेदन्शील हो जाती है जिससे अन्यक्षेत्रों में संवेदन्शीलता बढ़ती है एक स्त्री अपनी योनी खोल कर लिंग तभी डलवाती है जब उनकी योनी गर्म हो एक रिसर्च के अनुसार हकते में तीन बार सेक्स जरूर करना चाहिए जिससे रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ जाती है एक औरत निर्वस्त्र होकर संभोग तभी करती है जब वह अपने पसंदीदा मर्ग के साथ संभोग करती है जो पुरुष कभी भी संभोग नहीं किया हो तो वह पुरुष औरत की योनी की ज्वाला को पल भर में मिटा सकता है अगर आपको 40 साल के बाद भी सेक्स करने का मन होता है तो इसका मतलब है अभी बहुत जिन्दगी बाकी है छोटी योनी वाली स्त्री जब किसी लंबे लिंग वाले पुरुष के साथ संभोग करते हैं तो योनी में जलन होने लगती है और बहुत ज्यादा दर्थ होती है दोस्तों वीडियो को बनाने में लगी मेहनत का फल हमें लोटाने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें हमें उम्मीद है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी मेहनत का फल हमें जरूर लोटाएंगे